नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rahul Sawarna GS पर। दोस्तों आज हम चर्चा करने वाले हैं कि कपिल शर्मा के शो में जब हमारे आदरणीय खान सर पहुंचे तो इनके बयान से कुछ लोगों में कांटा चुभने लगा और इस कदर कांटा चुभ रहा है कि जैसे लगा कि उनके पर्सनल घर में जबरदस्ती घुस गए हैं। क्या बात करते हो मेरे यार, आज ये khan sir kapil sharma के शो में गए तो उनके शो की इज्जत बढ़ गई और वो अपने शो के इज्जत बढ़ाने के लिए खान सर को बुलाए। अरे आपको लगता है कि खान सर अपने मन से चले गए तो आप भी चले जाओ। मन तो मेरा भी करता है काश मैं भी कभी कपिल शर्मा के शो में होता तो क्या मैं चला जाऊंगा? या यदि आपको लगता है कि चले जाएंगे तो हमको जरा भेज कर देखो। ये बेवकूफी आप लोगों की है। और कुछ लोग, करोड़ों लोगों को इस बात की खुशी मिली कि बिहार का लाल जो मुसल्लमपुर हाट के इस कचरे से उठकर शो तक का सफर किया, इस बात का गर्व हम लोगों को है और करोड़ों लोगों को गर्व है। लेकिन कुछ लोगों में कांटे खच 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 घुस रहे हैं और वो उल्टे पुल्टे बयान दे रहे हैं। गलत बात है भाई। यदि आपको पता नहीं इनके बारे में तो आज मैं आपको दिखाता हूं, ये इनके श्रद्धालुओं का नजारा है। ये कोई एडिट किया हुआ पिक्चर नहीं है, ये उनके क्लास की वो तस्वीर है जिस क्लास में इनके श्रद्धालु नहीं सिर्फ खान सर को देखने आते हैं। और ये लाखों छात्र, हजारों छात्र जो खान सर से पढ़ते हैं, ये बच्चे जो अपनी पिक क्लासरूम का दोस्तों को शेयर करते हैं तो उसको गर्व होता है, ये वो हैं। और ये वो तस्वीर है जिस तस्वीर में ये इतने कम उम्र के बच्चे जो इस तेईस वर्ष की उम्र में अभी तक आठ ऑफिसर जैसे जॉब को छोड़कर लास्टली जो है ये सीडीएस के सबसे वरिष्ठ पदाधिकारी पर नियुक्ति इनकी हुई है। तो ये सारे बच्चे, ये सारे बच्चे जो आपको दिख रहे हैं, ये सारे बच्चे बच्चियां जो आपको दिख रहे हैं, ये कोई फोटो नहीं, ये वो गरीब के बच्चे हैं जिनके दिल में सफल होने की तमन्ना थी और इस तमन्ना को पूरा करने में खान सर का बहुत बड़ा योगदान रहा। और इन लोगों ने क्लासरूम में आकर इस बात को बताया। सत्यता के सामने प्रमाण की कोई आवश्यकता नहीं होती है, ये सत्य है, ये कोई कहानी नहीं है। तो मैं आपसे बात करता हूं कि आखिर खान सर इनके शो में, कपिल शर्मा के शो में ऐसा क्या बोल दिए कि आप लोगों को, इन कुछ लोगों को इससे परेशानी हो गई। ये मुद्दा पर बोले कि एक लड़की हमारे यहां आई और बोली बैच सर ट्रांसफर कर दिए। पहले तो आप जान लीजिए, आपको जानकारी की क्या अभाव है, जो इनके विरोध में बोले वो यूपीएससी की छात्राएं नहीं थी, पहली नंबर। दूसरी ये कि यदि वो यूपीएससी करना चाहती भी थी, जिसके मन में नहीं रहता कि हम एक बड़ा जॉब करें, तो क्या बर्तन मांजने वाली लड़की, क्या बालू ढोने वाला लड़का को अधिकार नहीं है यूपीएससी करने का, अधिकार नहीं है BPSC करने का? तो उनके पढ़ाई में बाधा नहीं बनने देंगे, ये इनकी बड़प्पने हैं। यदि आपको भी लगता है कि यदि ये झूठ बोलते हैं तो आप भी इस झूठ ही सही, आप भी ऐसा कर दीजिए कि कम फी में बच्चे को पढ़ा दीजिए, पढ़वा दीजिए। यदि आपके पास रोजगार है तो हजारों बच्चे दिन भर आते हैं कि सर कोई भी काम दे दीजिए, मैं करूंगा और मैं पढ़ना चाहता हूं, तो उनको रोजगार आप दे दीजिए। और आपको यह लगता है कि साढ़े सात हजार फी में कैसे लोग यूपीएससी की तैयारी करेंगे? क्या पैसे से यूपीएससी की तैयारी होती है? यदि पैसे से यूपीएससी की तैयारी होती है तो कितने पैसे में यूपीएससी कंप्लीट मैं कर जाऊंगा, आप मुझे करवा देंगे, हमको आप बताइए। कोई ढाई लाख फी लेकर यूपीएससी में कंप्लीट करवा देते हैं तो आपको क्या लगता है? अरे सर जोर जमीन बेच देंगे, ढाई लाख रुपया हम दे देंगे यूपीएससी में यदि हम कंप्लीट कर जाएंगे तो। यूपीएससी कंप्लीट पैसे से नहीं, पढ़ाई से करते हैं। और इनकी जो टीम है वो टीम के टीचर्स को तो पहले आप देखिए, वो टीचर्स है जिसने लाखों लोगों को यूपीएससी कंप्लीट करवाए, हजारों लोगों को यूपीएससी कंप्लीट कंप्लीट करवाए हैं, कंप्लीट करवाए हैं, और वैसे लोग इनकी टीम में हैं। और ये टीम के सामने पैसे का वैल्यू नहीं, स्टार का वैल्यू होता है, ऑफिसर की वैल्यू होती है। और ये ऑफिसर बनाएंगे। और जिनके पास ढाई लाख रुपया है वो जाए उस कोचिंग में ढाई लाख रुपया दे और पढ़े। ये माना तो नहीं किए, ये कम फी में पढ़ाने की। तो इस बिहार के ऐसे शिक्षकों के लिए, पाटलिपुत्रा की धरती के, पटना की धरती के ऐसे शिक्षकों को ग्रेट सैल्यूट सैल्यूट है जिन्होंने एक प्रयास किया। और ऐसे बहुत सारे और भी टीचर हमारी पटना की धरती में हैं जो कम फी में बच्चे को पढ़ाते हैं। अरे इनके पास जितनी एप्लीकेशन आती है कि सर हम गरीब हैं और हम आपके यहाँ पढ़ना चाहते हैं, और जितने बच्चे को ये फ्री में पढ़ाते हैं, यकीन कीजिए आपकी पूरी बॉडी का जितना वजन होगा ना उतना एप्लीकेशन से तौल देंगे। इनके पास गरीब बच्चों की उतनी एप्लीकेशन रखे हुए हैं जिनको फ्री में ये पढ़ाते हैं, जो एप्लीकेशन देकर इनसे मिले हैं और पढ़ रहे हैं, उतनी पूरी बॉडी का वजन भी नहीं होगा आपका। इसलिए मेरे भाई गलत ना अफवाह फैलाएं, किसी के मान सम्मान के साथ ठेस ना पहुंचाए, लोगों की मर्यादा करें, लोगों का सम्मान करें, उनकी बातों को भली भांति समझे और तभी उंगली उठाएं। उंगली उठाना तो बहुत आसान है, किसी पर लोग भगवान पर भी उंगली उठा देते हैं, लेकिन पहले सोचिए कि आप जिस व्यक्ति पर उंगली उठा रहे हैं उनमें क्या त्रुटियां हैं। कोई भी गलतियां इनमें नहीं है। यदि आपको लगती है तो आप अच्छे तरीका से मिलें। मैंने जब इनसे मिला तो हमको लगा कि ईमानदारी होना, एक अच्छे शिक्षक होना, ज्ञान होना, सब अपने अपने जगह पर है। और ये अकेले लोग हैं जो इन सारे चीजों को अपने में समाहित कर चुके हैं। और आज दो चार दस बीस लाख नहीं, दो चार करोड़ लोग जो हैं इनके फॉलोअर्स हैं। यदि आप ट्रेन पे चलते और मार्केट में चलते लोगों को इनके बारे में बुरा बोल दीजिएगा ना, आपसे लड़ाई करना शुरू कर देता है। ऐसे हजारों एग्जाम्पल्स हम लोगों ने देखा। जमीनी स्तर पर आकर देखिए, बहुत सारे बच्चे को रियल में परेशानी है। ये जो हजारों बच्चे हैं, ये सारे बच्चे फी देने में सक्षम होते तो ये सारे बच्चे अभी दिल्ली में होते। ये वो बच्चे हैं जो अपने गांव से चलकर गरीबी का मारा इंसान है और इतनी कम फी में इनको ज्ञान दिया जा रहा है, और वो ज्ञान जिससे ये ऑफिसर बनते हैं, पहले भी बनते थे, अभी भी बनते हैं और आगे भी बनेंगे। तो इस सपने को स्वीकार करने में, इसको साकार करने में इन्होंने जो अपनी प्रयास किया है, इनकी प्रयास को आप सैल्यूट कीजिए, इनकी प्रयास का सम्मान कीजिए। और भी जो लोग इस तरह के प्रयास करते हैं और गरीब लोगों को पढ़ाते हैं, वो सब पूजनीय हैं, सम्मान के पात्र हैं। और पैसा कभी पढ़ाई में बाधा नहीं बन सकती है। गरीबी का विकल्प लाचारी नहीं, गरीबी का विकल्प कामयाबी होता है, ये सत्य है। और कामयाब अपने समाज के लोगों को बनाइए। समाज की सेवा का मतलब ये नहीं कि हम किसी को दो रुपया दान दे दें। समाज की सेवा का मतलब ये भी होता है कि हम अपने ज्ञान से, हम अपनी अच्छे बातों से समाज को एक नई दिशा दें, समाज को एक नई दशा दें, वह भी समाज की एक सेवा होती है। और ये वो बच्चे हैं, ये उन बच्चों के पिता हैं जो एक गरीब बाप हैं, और ये गरीब बाप को अमीर बाप बनाने में इन बच्चों की मेहनत और इनकी काबिलियत जो है, ये दोनों के संगम से ऐसा हुआ है। अतः बिहार के उन तमाम छात्रों से, हिंदुस्तान के उन तमाम छात्रों से निवेदन है जिनके जीवन में पढ़ाई में पैसे बाधा बनते हैं, तो वो एक बार जरूर इनसे मिलें। आपके जीवन में पैसा कभी पढ़ाई में बाधा नहीं बनेगी। आप प्रयास करें। ऑनलाइन की इतनी कम फी है, जितने फी में लोग एक दिन रेस्टोरेंट में भी नहीं रुक पाते हैं, और इतनी कम फी में यदि आपको पढ़ाया जाता है तो कहीं ना कहीं एक तजुर्बा, एक सोच भारत के विकास के लिए नई सोच के रूप में, या पटना की धरती से खान सर ने, पटना वाले लोग इनको कहते हैं पटना वाले खान सर, इनके घर यूपी लोग कहते हैं पटना वाले खान सर, तो पटना की धरती पर लोगों का जो एक विश्वास जीता है, आज इस बिहार की धरती को, पटना की धरती को और इस खान सर को सिर्फ हिंदुस्तान नहीं इंटरनेशनल लेवल पर लोग जानते हैं, तो इनकी काबिलियत से जानते हैं। नहीं तो कौन नहीं चाहता, हम नहीं चाहते कि हमें पूरे हिंदुस्तान के लोग और पूरे वर्ल्ड के लोग जाने। मुझे क्यों नहीं जानते हैं? क्योंकि मुझ में अभी वो काबिलियत नहीं आई है, और जिस दिन आ जाएगी उस दिन कहना नहीं पड़ेगा, लोग अपने आप जान जाएंगे। इसलिए आप लोग उंगली मत उठाइए। आप लोगों से ये मेरा रिक्वेस्ट हो सकता है, हम आपको रिक्वेस्ट करते हैं आप पहली सत्यता को जानिए। यदि यह गलत है तो आप गलत बोलिए, और गलत नहीं है तो गलत बोलना ये गुनाह है, ये पाप है। आप लोग ऐसा मत कीजिए। और इनकी बयान बिल्कुल वो सत्य थी, वो लड़की रियल में ऑफलाइन बैच की थी। आप गलत तरीके से पेश कर रहे थे कि ऑनलाइन की, वो ऑनलाइन की, वो ऑफलाइन की लड़की थी जो सुबह की बैच में आती थी और बोली शाम बैच में ट्रांसफर कर दीजिए। और ऐसे वो एक एग्जाम्पल दी, वैसे लाखों एग्जाम्पल्स हैं जो जिसको आप काउंट नहीं कर पाओगे। इसलिए ये सारी बातें नहीं है, इनकी अच्छाई को आप लोग ध्यान दीजिए। और कुछ भी बुराई तो बुराई तो एक परसेंट किसी में भी होती है, तो उस एक परसेंट को नहीं 99% पर ध्यान देते हुए आप भी अपने समाज में इस तरह का काम करने का प्रयास करें ताकि उससे समाज की कुछ मदद हो सके। Thank you very much. यदि ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो आप लोग शेयर कीजिएगा और उन लोगों तक पहुंचाइएगा जिन लोगों को लगता है।
नहीं कि यह कोई कहानी है, ये कहानी नहीं, ये वास्तविकता है। ये आपको खान सर के तरासे गए कुछ कोहिनूर दिखाए और ऐसे लाखों कोहिनूर में से आप भी आ सकते हैं और आप अपनी तैयारी को एक अंजाम दे सकते हैं। Thank you very much, बहुत बहुत धन्यवाद।